हेलो स्टुडेंट स्वागे तभी आपका अपनी यूट्यूब चैनल आईसी सी मैथ पर आज हम यहां पर स्टार्ट करेंगे भी एक्सरसाइज ठीक है एक्सरसाइज है जो हमारी mcqs related exercises में आपको mcqs questions मिलेंगे mostly ठीक है exam के point of view से बहुत important exercise कुछ स्कूलों में क्रावी देते हैं teacher कुछ में नहीं कराते हैं बट जो teachers होते हैं क्या करते हैं exam यहीं से ही डालते हैं इस वे जो भी questions होते हैं जो क्योंकि बच्चे नहीं किया नहीं होता है तो mostly यहीं से exam में भी आ जाता गहीं बाट ठीक है तो इंपोर्टेंट exercise है आपने बिल्कुल ध्यान से समझनी है वही है तो देखो इसका first question करते हैं ठीक है तो देखो 80 exercise start करते हैं मैंने mcqs के जो साथ में देर्खे न option वो नहीं लिखे हैं आपने देख लेने हैं बुक से उसमें match कर लेना है जो भी होगा ठीक है तो देखो start करते है the sum in which amount एक मतली यहां पर भई amount आपका क्या है amount 2 rupees 840 in 5 years क्या बोला भई यहां पर आपको कि जो sum है वो क्या होगा अगर आपका amount 840 हो जाता है 5 साल के अंदर ठीक है and the rate of 8% per annum simple interest is तो simple बात है यहां पर आपको sum निकालना है क्या निकालना है sum निकालना है और आपको given दी होए यहां पर चीज़े देखो भी sum निकालने का पहले आपको formula पतो होना चाइग बार बार बोलतो हूँ मैं formula सारे अच्छे से याद कर लो क्योंकि formula याद नहीं रहेंगे तो आप क्या put करोगे value ठीक है तो sum हमारा क्या होगा अमाउंट इंटू में 100 divide में कितना होता भई 100 plus में rate इंटू में time ये formula भई बोत important इसको अच्छे से याद रख लो जब कभी exam में sum निकालने के लिए दिया जाए तो इसमें value डालने है अपने अब देख लो क्या-क्या value आपको दिया मैं लिख देता हो है आपर a means amount आपको कितना दिया भी 840 दिया है फिर आपका rate अभी rate कितना दिया आपको 8% दिया हुआ है time आपको कितना दिया भी यहाँ पर 5 साल दिया है 5 year दिया है ठीक है put all values इंदा given formula ठीक है भी देखो value put करते है amount आपका कितना है यहाँ पर 840 है तो लिखो 840 multiply में 100 divide में 100 प्लस में rate इंटू time 100 यहाँ पर है plus में rate कितना भी अपने पास यहाँ पर देख लो 5 है sorry 8 है और time अपने पास 5 साल है तो question को यहीं पी छोड़ना बस आपने ठीक है अब इसको option से match करके देखना आपने मेरे ख्याल से D option है इसका ठीक है check कर लेने एक बार यह 100 आगे भी हो सकता है मेरे ख्याल से multiply में तो आगे पिछे चलता भी ठीक है 3 into 2 भी 6 होता है और देखो यहाँ बता देता हूं 3 into 2 भी 6 होता है और 2 into 3 भी 6 होता है तो मत बल तो same ही होता है तो इसलिए 840 आगे भी हो सकता और पीछे भी हो सकता है कोई चक करनी पड़ेगा कि सोचो कि यह अलग आ रहा option ठीक है तो option D हो सकता है इसका ठीक है चेक कर लेने पर यह अपना question हो गया second देख लो कैसे करना है इसमें बोला है if 64 rupees जो हमारे है यहां पर amount दे रहे हो कितना भी हमें 83.20 ठीक है तो आपको बताना है कि 2 साल के अंदर मिला आपको यह तो what will be the rupees 86 amount in 4 years simple है ध्यान से सुनो क्या बोला है आपको यहां पर principle दिये 64 कितना दिये principle 64 दिये है दो साल के अंदर उसका amount हो जाएगा कितना भई 83.20 ठीक है 83.20 हो जाएगा उसका amount बठ हमें यह नहीं बताएगी कितने rate पे होगा यहनी कि आपको amount निकालना है यहां पर तो उससे पहले आपको rate निकालना पड़ेगा तो देखो भई आपको principle यहां पर कितना दिये 64 दिये amount आपको कितना दिया भई यहां पर 83.20 अगर आपको simple interest निकालना तो क्या करते हैं amount में से principle माइनस कर देते हैं तो 83.20 में से 64 माइनस कर दो तो कितना बचेगा भई 64 माइनस करेंगे तो अब देखो पिछे 20 तो ऐसी आएगा same to same 13 में से 4 गए कितने बचेगे यहां पर 9 बचेगे कितने बचेगे 9 बचेगे यहां बचेगे 7 7 में 6 किया 1 तो कितना आया भी simple interest आपका 19.20 आगया अब यहां पर हम क्या निकालना हमने रेट निकालना तो रेट का फॉर्मला लगाते हैं देखो वैसे तो simple interest का फॉर्मला हमें पता है PRT by 100 होता है PRT by 100 बचामे रेट निकालना तो यह दोन उसाइट जाएंगी तो रेट का फॉर्मला बन जाएगा simple interest multiply में देखो 100 आ जाएगा उपपर और divide में चला जाएगा भी यहां पर P into T 100 मैंने उसाइट भेज़ दिया P और T divide में भेज़ दिया ठीक है तो अब इस फॉमले के अंदर आपने value पुट करनी है जो भी आपको given है देखते हैं चलो rate as it is simple interest कितना आ भी आपका 1920 मैं इसका पॉइंट हटा दूगो ना बाद में यह लो मैं इसका पॉइंट हटा देता हूं यहां पर पॉइंट हटा दिया वही मैंने बीच में दो पॉइंट डेसिमल प्लेसिस पर इस फाय मैंने नीचे 100 लगा दिया ठीक है उसके बाद देखो P into T principal और T principal कितना भी आपक इसको जो जो चीज कट रहें उसको काट देते हैं पहले तो इससे यह कट जाएगा ठीक है उसके बाद 16 का टेबल लगा लोगे 16 का टेबल लगाओ के 16 4 जा 64 16 6 जा 96 उपर बचा 16 निचे बचा 4 4 से 60 को काट दो 15 आगया कितना है 15 क्योंकि 15 4 जा 60 होते है ना तो रेट आपका कितना आपका यहां पर 15 परसंट आया रेट आ जो आपका वह 15 परसंट आजाएगा आपका पास four year है और रेट आपने निकाली लिया है कितना भी 15 परसेंट अब आपने रेट निकाल लिया है बस आपने चेक करना भी इसको कि इसका amount क्या होगा ठीक है उसके लिए पहले simple interest निकाल लो भी formula लगा देंगे यहां पर PRT वाला ठीक है PRT यानि प्रिंसिपल रेट रो टाइम प्रिंसिपल लिखो भी 86 है रेट कितना पर आप 15 परसेंट टाइम कितना चार साल डिवैड में कर देंगे 100 ठीक है अब देखो काटते हैं इसको चलो पहले काटते हैं इसको कर लेते हैं चलो देखो सिंपल इंट्रेस्ट एटी सिक्सेट इस फिपन फोज़ा सिक्स्टी होता है निच्चे कितना अभी हंडर्ड एक जूर सेख्यों कट की सिक्स कूपर मुल्टिप्लाइग रों सिक्सेट थर्डिसिक्स थ्री करी गया सिक्सेट फोटेट और फिप्टी वन पॉइंट लगा सिंपल इंट्रेस्ट ठीक है प्रिंसिपल देखो क्या आपके पास अब एटी सिक्सेट लिखो प्लस में सिंपल इंट्रेस्ट कितना 51.6 एड गर दो भी देखो पॉइंट 6 तो पिछे ऐसे रहेगा 6 और 1 7 8 और 5 13 तो 137.6 आया भी आपका ठीक है और ये ओप्शन में चेक क देख लोग कैसे हुआ है एक क्वेशन मिलकुल ही easy question है ठीक है अचा जिन जिन कोई question समझ में है फटाफट वीडियो को like कर देना भी ठीक है और चैनल भी subscribe कर ले ना जिन बच्चों ने चैनल subscribe नहीं किया है ऐसी more videos के लिए ठीक है तो next question करते है भी third वाला question number third और fourth करते है भ एक लोग पर कैब ओलना है इसके अंदर sum at rupees x% ठीक है जो rate हो तो x% हो गया time भी आपका x है और rupees जो मिलेगे वो भी x है तो आपको sum निकालना है देखो sum को एक और बार मैं बता देता हूं पिछे हमने जो formula किया था first question वे वो भी sum का formula था और ये भी sum का formula बट formula अलग लगेग वो कैसे पता चलेगा अगर आपके पास यहाँ पर simple interest की बात हो रही है ठीक है आपको यहाँ पर simple interest में निकालना है और आपको amount नहीं दिया amount दिया तो पहले वाले question का जैसा formula लगना है अगर आपको simple interest की बात कही है तो simple interest वाला formula लगाना है समकामत पुल होता क्या यह principle होता अपना क्या होता है principle तो principle निकालना है तो simple interest का formula क्या देखा था हमने भई PRT by 100 देखा था ना बीचे multiply था अब हमने principle निकालना है तो 100 इसके साथ multiply में जाएगा देखो principle की value निकालने के लिए simple interest into में 100 divide में rate और time divide में आ जाएगे यहाँ ठीक है तो यह है हमारे पास अब इसके अंदर value पुट करना बस आपने देखो मैं उपर से value लिखे देता हूँ simple interest at x% तो simple interest है जो आपका वो कितना हो जेगा भी यहाँ पर x होगा ठीक है rate है जो वो भी x है time है वो भी x है सारा कुछ x x दे रखा आपको ठीक है तो value पुट कर दो simple interest कितना भी x है into में 100 divide में rate हो time कितना भी यहाँ पर x है into में time भी x ही है तो x से x कट गया भी उपर एक क्या बच चाना तो यह आपका final answer होगा यह sum यह principal आ जाएगा आपको इसको principal भी बुला सकते हो ठीक है तो यह होगा आपका इसको option चेक कर लेना है c है मेरे ख्याल से देख लेना एक पर ठीक है तो इस तरीके से करना था यह fourth देख लो भी आपको इसमें भी क्या find out करना भी capital find out करना है कितना इसके rate में वो निकालते है difference in rate of interest लिखो यहां पर difference in rate of interest कितना भी आपके पास यहां पर rate of interest 13% minus 12.5 ठीक है क्या बोला परैनम yearly बोला देखो ठीक है एक साल में time तो आपका one year है कितना भी time आपका one year है one year लिख देता हूं मैं यहां पर simple interest आपको दियो हो भी कितना हो जाएगा 104 हो जाएगा ठीक है 104 अच्छा आपको फिर principle या capital निकालने है तो principle निकालने का formula देख लो यहीं पर लिखा था भी simple interest into 100 simple interest कितना भी 104 इंटू में 100 लगा दो डिवैड में कितना हो जाएगा आपका rate into time rate कितना भी आपका one rate आपका one by two time कितना भी आपका one देखो यह रहा ना rate rate कितना one by two है time आपका one है तो क्या हो जाएगा भी यहां से दो घूमकर उपर ही चला जाता आपको पता ही है पता है ना भी सभी को कि दो है जो घूमकर अपना उपर ही चला जाता है नीचे वन बचेगा सिर्फ बता देता हूं जो भी हमारे denominator में होता अगर वो fraction में होता है यह निकि numerator और डिनोमेटर से करोगे तो कितना आजेगा भी आपका 2480 तो यह आजेगा आपका final amount final जो भी इसका answer होगा principal या फिर आपका capital होगा वो कितना होगा वह 20,800 होगा ठीक है option चेक कर लेना एक बार इसका MC के उसमें A होगा मेरे ख्याल से ठीक है next वाला करते हैं वह question no.5 और 6 करते हैं भी देख तो B land करेगा उसका double ठीक है double कर रहा है land ठीक है उसमें क्या बोला amount 5 जो amount होगा उसको वो क्या होगा 5 years के अंदर at the same rate of interest तो what which of the following statement are to अच्छा इस question के अंदर कुछ statement में लेगी आपका option में इसको solve करना और एक statement बनानी है और वो statement चेक करनी है आपको given options में की वो same है की नही अथो पर सबसे ऐसमी नहीं पता है यहापर सम नहीं पता है यह की principle नहीं पता तो माहन लेते है पहली statement कर रहा हूँ है principle हमारा यहाँ पर एक्स मान लिया ठीक है जो B है यह तो A कर रहा था यह B है B land कर रहा है double यानि कि जो A ने amount जो principal लिया है उसका double ले रहा है वो यानि कि अगर इसने x लिया है तो यह कितना लेगा भई यह 2x हो जाएगा इसका ठीक है जो principal होगा इसका 2x हो जाएगा आगे देखो क्या दिया फिर double amount है 5 year के लिए किस पे बई जो time है वो कितने के लिए 5 year और साथ में rate है वो कितना बोला है इसने बई and the same rate of interest same रहेगा यानि कि जो इसका rate है 5% इसका भी 5% ही रहेगा अच्छा अब दोनों को solve करना है simple interest निकालना ठीक है तो पहले मैं इसका simple interest निकाल लेता हूँ simple interest क्या रहेगा इसका simple interest हो जाएगा वही PRT by 100 P कितना है X है इंटू में R कितना वही rate कितना 5 time कितना 10 by 100 10 से 10 कट गया एक 0 कट गया ठीक है और यहाँ पर कितना आजेगा आपके पास 5 to the 10 तो solve करके कितना है अभी X by 2 आगया ठीक इसका simple interest अब इसका निकाल लेते हैं भी यहाँ पर क्या रहेगा PRT by 100 वही लेगा आपने सेम तो क्या लग जाएगा formula simple interest का यहाँ पर भी पी कितना वही 2X इंटू में rate कितना वही यहाँ पर 5 time कितना 5 by में कितना 100 अच्छा इसको काट दो 5 से काट ओगा तो 5 टूजा कितना हो जाएगा 10 और पिछे 0 लगी फिर 2 से काट दो 2 10 जा 20 फिर 5 से काट दो 5 टूजा 10 तो इसका और बचा कितना एक्स बाइट उपितना वचा एक्स बैट तो जो इसका option होगा वही देखो यहां पर इसकी statement बनाते देखो इसका इसका simple interest कितना है से माय इसका simple interest भी एक्स बाइट दोनों का से मना तो क्या बोलेंगे आप ए और भी है जो ए एंड बी हैस सेम अमांट या फिर जो सेम इसका simple interest होगा वह जाएगा same simple interest चेक कर लेने के बार इसकी statement कौन से होगी same interest होगी सेम वाली होगी उसमें ठीक है तो अब करते हैं 6 वाला 6 में देख लो भी आपको क्या बोला भी बोरो कर रहा है Rs.724 में बीन क्या लिए हैँ 720 रूपे लिए है एसे ठीक है अब क्या कर रहा है क्या कर रहा है अब यहां पर मैं लिक देते हो योगर तीन साल के लिए तो टाइम होजेगा आपका तीन साल अब ध्यान से सुनो A ने B को पैसे दे दिए 720 रुपे कितने तीन साल के लिए rate क्या था 8% अब B नहीं क्या सुच्छा थोड़े पैसे बनाते होई पैसे बनाने के लिए उसने क्या किया वही अमाउट जितना उसने लिया था यानि कि जो उसने प्रिंसिपल लिया था 720 वो C को दे देता है किसको देता भी आगे C को दे देगा वो देखो C को कितने में दिया उसने C को दिया भी उसने rate आ यहाँ पर अपने पास दिख ले इतने गबार principle तो ही रहेगा 720 same to same क्योंकि वही दिया है यहाँ पर rate बढ़ जाएगा 10.5% में ठीक है और time कितना भी 2 साल time अपने पास यहाँ पे 2 year अच्छा अब इसको soul करना आपने क्या करना है soul करना है इसको भी और इसको भी check करना है कि जब इसने इसको पैसे दिये ठीक है 2 साल के लिए जितने भी दिये तो उसमें इसको benefit हुआ है यानि कि statement में आपको ही मिलेगा कि B को क्या फाइदा हुआ है नुकसान हुआ है या कुछ भी नहीं हुआ है same रहे ठीक है तो आब इसको soul करेंगे तो पता चल जाएगा कितना हुआ तो soul करते है formula लगाओ simple interest का यहाँ पर क्या उत्तक PRT by 100 principle कितना 720 rate कितना भी 8 time कितना भी 3 साल बढ़ा में कितना आजएगा 100 ठीक है इस पर भी simple interest लगा लो इक अठीक कर लेते है चलो principle कितना भी 720 rate कितना है 10 and half इसको अच्छा soul कर लो 10 and half को miss fraction को complete करेंगे कितना होजगा 10 दून भी सरे 21 21 by 2% होजगा ठीक है तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ 21 by में 2 और निच्चे 100 भी लगता हुए ठीक है और 7 में कितना लग जगा 2 years पर 2 years के लिए ठीक है भी अच्छाब दोनों को soul करना है चेक करना है किसमें क्या अंसर आ रहा है देखो भी यहाँ पर पहले 0 से 0 कार लेते है 72 एटीस उसके बाद यहाँ पर होजगा भी आपका इसको काम करते हैं इसको आपको डिवाइड कर सकते है इसको काटेंगे तो कितना होजगा आपका यहाँ पर हो जाएगा 286 बच गया वन 2612 फिर बच गया वन तो आज एगा 29 जा 18 ठीक है भी 286 बच गया वन 2612 और 248 है सोरी यहाँ पर क्या है 248 तो कितना आप यह 864 बाइ 5 आया है सिंपल इंट्रेस्ट क्या है सिंपल इंट्रेस्ट अच्छा यहाँ यह तो हो गया पार्ट आप उसको भी कर लेते हैं देखते क्या रहा है उसमें तो काटने में इसको जीरो से जीरो कट गी तू से चतिस कट गया यहां पर तो इसका सिंपल इंट्रेस्ट कितना है यहां पर निचे तो फाइव बचा है उपर क्या क्या बचा है 26 और 36 और 21 36 को 21 से मल्टिप्लाइ कर लोगी 6 3 2 को 6 से कर लोगी 6 5 7 7 56 आया तो लिख दो यहां पर सिंपल इंट्रेस्ट क्या है आपका 756 5 में 5 अच्छा ध्यान से सुनो गई यहां पर करना है क्या आपको आपको यहां पर एक चीज तो पहली पता चल जाएगी कि आपका फाइदा होगा या नुकसान लोस होगा या गेन होगा ठीक है वो कैसे पता चलेगा ध्यान से देखो सिंपल इंट्रेस्ट आपका कितना है अब यहां पर 865 by 5 और यहां पर कितना है 756 by 5 अगर यह सिंपल इंट्रेस्ट जादा आता अपना ठीक है इसको यहां पर जादे वाल्यू मिलती हमें यहां पर और यह वैल्यू कम होती फिर तो हमारा क्या अब यहां पर फाइदा है ठ ठीक है तो देखो अब हम यहां पर लोस कैसे निकाल लेंगे भी लोस निकालना वह सबतों आपनी क्या कर लेना है 864 by 5 को माइनस कर देना है किससे वही 756 by 5 से पता चल जाए कितना लोस है अच्छा डिनोमेटर दोनों का 5 आ तो इसलिए 5 ही रहेगा निच्छे उपर माइनस कर होगे तो कितना बचेगा भी आपनाफाल छेए कितने बचे यहां पर अपना हो जाएगा 8 यहां फाइट में 7자가 109 थीक है धिक्र बचली ठीक है तो 21.6 हां पिछ जिरो भी रूपीज सकता आपका इतने रूपीस को उसको लोस होगा वैं किया होगा यह हूज जाएगा आपको लोस अब देख लेना मैच कर लेना कॉन सो उप्षिन है यह फिर्स ले फिर्ट ही होगा नियुक्त पर हमारा सिक्स कुछन हो चुका है आई ओप आपको समझ आये होंगे दोनों यह statement वाले और यह भी चीक है जिसको समझ मैं आया है फटा फट चैनल को subscribe कर लो वीडियो को like कर दिया करो next वाला question करते है question number seven or eight करते हैं भी बिल्कुली simple है ध्यान से समझना आपने question number seven or eight में करना क्या है तो सबसे पहले देखो यहां पे 800 आपको principle मिला है उसके दो तीन साल के अंदर वो 920 रुपीज हो यानि उसका जो amount है 920 हो गया तो सबसे पहले हमें आपे simple interest निकालते हैं simple interest कैसे निकलते हैं अगर आपको amount रख क्या रख्षा Aगर आपको amount दिया क्यतना नाइन वंटि है और आपको साथ में principle principle कितना दिए भी 800 तो सिंपल इंट्रस्वा से निकालते भी आपको पता है amount में इसे माइनस कर देते हैं यानिकि 920 से में से अगर मैं 800 को माइनस करेंगो तो अपना कितना बज़ाएगा यहां पर 120 इसका सिंपल इंट्रस्ट हो गया अब हमारे पास यहां पर क्या बोला है तीन साल आपको टाइम दिये कितना दिया टाइम दिये ताइम आपका 3 year बोला है कि अगर इसी के अंदर rate of interest को increase कर दे 3% से तो आपका जो amount होगा फिर वो क्या होगा ठीक है लेकिन हमें rate of interest तो पता नहीं है तो पहले वाले का rate of interest निकाल लेते हैं rate of interest निकालने का क्या formula होता वही simple interest multiply में 100 divide में principle और time तो लिखें वही simple interest कितना आपका देखो यहां पे 120 है तो लिखो 120 multiply में 100 divide में निच्चे कितना जाएगा principle और time principle कितना भी 800 है लगा दो time कितना भी आपके पास 3 साल है हाँ 3 लगा दो ठीक है काट लो भी देखो क्या बचे कितना गया वही 5 कितना गया rate of interest हो गया 5 लेकिन उन्हें बोला क्या है कि rate of interest को 3% और increase कर लो तो 3% increase कर लेते हैं लिखता हूं मैं यहां पे increase rate of interest rate of interest increase करना वही कितना इंक्रीज करना है 3% तो लिखो भी देख लो time ball s में, if the rate of interest is increased by 3%, it would be amount 2, time भी रहेगा, आपका 3 ही रहेगा, क्या रहेगा, time भी, 3 year ही रहेगा, ठीक है, तो आपने बताना है, अब की amount क्या होगा, ठीक है, तो amount निकालने के लिए, निकी simple interest निकालना पड़ेगा, पहले, तो निकालो भी क्या होगा, PRT by 100, PRT, तिन्नों दरेखे हैं, तिन्नों को multiply करो, 8 multiply में, 800 multiply में, 3 by में, निचे कितना आजएगा, 100, 200 से 200 कटगी भी, अब क्या क करेंगे, जोड़ लो, इसको कितना होगा, 8, 80, 64, 64 multiply में, 3 कर लो, भी कितना आएगा, 3, 4, 12 का 2, 1 क्या रहेगा, 3, 6, 18, 19, 192, ठीक है, अब amount निकालना, हमने तो amount के लिए करते हैं, principal plus में simple interest करते हैं, तो principal कितना भी आपका, 800 है, plus में 192 आपका amount है, sorry, 192 आपका simple interest है, जोड कर देंगी, तो amount आपका 992 आगया, इसका मतले हैं, आपका question complete हो जाता है, option चेक कर लेना, I think, A option है, इसका, ठीक है, next करते हैं, भी question number 8 में देख लो, आपको क्या बोला है, राहुल है, जो लेंट कर रहा है, यानि कि दे रहा है पैसे, 6000 किसको मानिक को, मानिक को, उसने 6000 रु पीस receive कर रहा है, simple interest में, किसमें simple interest, ध्यान से देख लो, simple interest बोला है, तो सबसे पहले simple interest ही निकालेंगे दोनों का, और फिर हम इसका rate of interest निकालेंगे, rate of interest नहीं पता, तो x मान लें, क्या मान लेंगे भी, मान लो यहाँ पर, rate of interest होगा, जो आपका, यह सिदा rate ही लिख लिख करेंगे, ठीक है, तो चलो, बेली क्लो समान, जो जो given, आपको principle दिया भी, आपको यहाँ पे 6000, कितना, 6000, time कितना दिया भी, time हाँ के लिए 2 साल, ठीक है, उसके बाद आपको क्या दिया और, time हो गया, rate हो गया, rate हो गया, rate हो गया, अच्छा, वो principle कितना, इसका 1500 है, अच्छ इंट्रस्ट का, simple interest निकालो दोनों का, इसका simple interest कितना भई, निकालो, PRT by 100, P कितना आपका, यह रहा, R यह रहा, T यह रहा, तो ठीक है, लिकलो, multiply करके 6000, गुना में, 2 गुना में, X, बाए में 100, इस side भी मैं इकठा ही कर रहा हूं, इसमें भी PRT by 100 लगाना है, P कितना, 1500, rate क कितना भी आपका, T, time हो जाएगा, आपका, 4 यह, बाए में, कितना भी 100, अच्छा, बूज कर लो, काट पीट के, जो भी कटेगा, इसका, 2 0, से 2 0, कटेगे भी, 60 को 2 से करेंगे, 120 हो जाएगा, तो यह simple interest आपका, 120 X, ठीक है, और इस side भी काट लो, 2 0, से 2 0, 15 के साथ, तो मैंने यहाँ पर solve कर लिया, इसका भी simple interest, इसका भी simple interest, लेकिन उन्हों एक line बोल लिया है, receive from altogether, दोनों से इकठे ले रहा है, तो दोनों को जोड़ना पड़ेगा, इकठा करना पड़ेगा, ना मानिक का और इसका, अरिक का, तो जोड़ लो, इकठा करेंगे, 120 X, प्लस में, 60 X, is equal to किस के होगा, यह दोनों simple interest है, दोनों के total, और total आपको पहले given a 900, तो इसको 900 के एको रख देंगे, जोड़ो भाई, 60 और 120 कितना हो जाएगा, 180 हो जाएगा, equal to 900, 180 से divide में जाएगा भाई, 900 के divide में 180 कर दो, 10 से 10 काट दो, 1850 90 होता, 18 का table लगा लो यहाँ पे, तो now we have simple rate of interest is 5%, कितना भई, पूरा कट कटा के सारे का सारा आपके पास 5% बचेगा, और जो यह 5% होगा, यह आपका क्या हो जाएगा, rate of interest हो जाएगा भई, जो हमें निकालना था, X की value आगे न, X हमारा 5% है, X क्या माना था, हमने rate माना था, तो यह 5% आगया, कितना आगया भई, 5%, अच्छा, option चेक कर लेना, दोनों question हो, कि यह option A था मेरे खाल से, और यह इसका B होगा, मेरे खाल से, चेक कर लेने का option, इसका MC कूज में क्या आएगा, answer आपका 5 आया, ठीक है, next वाला question करते है भी, question number 9, question number 9 करते भी, question number 9 थोड़ा important से, ध्यान से देखने, इसमें आपको statements मिलेंगे ऐसे, और उनको चेक करना है कि कौन से statement यहां पर true होगी, या कौन सी false होगी, ठीक है, तो ध्यान से देखा, आपको क्या बोला है, कि जो money है, आपकी वो double हो जाती है, 5 साल के अंदर, इसमें भी 5 साल में double हो जाएगी, अगर rate of interest आपका कितना है, 16 and 2 by 3% पर रहना म किसके साथ, 5 years वाली के साथ, किसके साथ भई, जो 5% वाली थी, ठीक है, जो 5 years वाली थी, यह वाली, इसमें जो हमारा होगा, देखेंगे वो कौन सी आएगी, अब start करते हैं इस question को देखो, विध्यान से समना question में क्या बोला है, तो पहले हम check करेंगे भी इसमें कितना होग पांच साल दिया भी आपको time, time भी बता चल गया, और क्या दिया अब आपको rate of interest आपको दिया, यहाँ पर कितना भई, 16 and 2 by 3, इसको complete कर लो mix fraction को, 48 or 250, 50 by 3 है, कितना भई, 50 by 3%, चीक है, अब formula लगा हो भई, simple interest का, तो simple interest कितना होगा भी आपको, जोड़ो इसको कितना होगा, प्रिंसिपल, rate time यानि की आपने पास दिया है, 5 और 50 by 3, डिवाइड में 100, 100 से 100 कर गया भई, ठीक है, इस को से सोल करेंगे, तो कितना आजएगा, आपके पास यहाँ पर हो जाएगा, प्रिंसिपल, इन्टो में 5 by 50 by 3, 5 को से करते हैं, multiply ही कर लेते हैं, 25, 250 by 3, यहाँ अग काट भी सकते हो, आप डिवाइड कर लोगर कटना लो, 3824 हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, बचगा कितना भई, 3824, बचगा 110, 339, बचगा फे 10339, 333 रहे गए यहाँ ठीक है, तो यहाँ आपका आयाँ यहाँ पर, simple interest कितना है, simple interest आयाँ आपका, 83 by 33, ठीक है, अब हमने नि 183, 033, अब ध्यान से दिख्वा आप यहाँ पर, हमने कितना लिया था, 100 लिया था, आया कितना है, 183, क्या यह 100 का डबल है, नहीं है, 100 का डबल तो 200 होता न, तो इसका मतल पहली statement तो false होगी, कि यह double नहीं होगा, इन्होंने बोला था कि यह जो होगा, money वो double हो जाएगी, तो 100 का डबल, 200 होना चीए था, बट यह कितना है, 183, तो पहली statement आपकी false है, इसको छोड़ दो, ठीक है, अब second statement solve करते हैं, वही करना है, same to same, money get double in 5 है, time कितना भी आपके पास, 5 है, और principle तो हम 100 ही मानेंगे, consider कर रख़ए, ठीक है, rate आपके पास कितना है, 20, कितना है, 20, अ 100, 100 से 100 गट गया, और 5 और 20 को multiply करेंगे, 5 into 20 कितना हो जेगा, 100 हो जेगा, तो यह आपका simple interest आगया, तो amount कैसे निकालते हैं भी, principle plus में simple interest, principle कितना 100, simple interest भी कितना 100, तो answer कितना है, 200, देखा भई, तो अब मुझे बताओ, ध्यान से देखके आपे, principle 100 है, और amount अपना 200 है, तो क्या है, 100 का double है, 200 है, भई, double, तो आपकी जो second statement है, यह तो true होगी, ठीक है, अभी इस third वाली भी check करते हैं, कि third वाली भी true है, कि नहीं है, ठीक है, तो third वाली में क्या बोला है, money became four times, कि money 4 गुन हो जाएगी, अच्छा, third point start कर देते हैं, यहां से, third statement चेक करते हैं भी, third statement व हो जाएगा अपकी बार, कितना हो जाएगा, 10 साल, ठीक है, rate of interest भी पुराने वाला रहेगा, 20 परसेंट वाले, ठीक है, 5 साल में था ठीक है, अब देखो भी क्या करें यहां पर, formula लगा दो simple interest का, कितना भी अपने पास, यहां पर, PRT by 100, यानि कि 100, 10 multiply में, 20 by में, कितना हो 100, 100, 100 कर गया, तो answer कितना है, 200, अच्छे, तो simple interest आया, अब निकालते हैं, आपर क्या भी, amount, amount का formula क्या होतता, अपने पास, 200, प्लस में 100, तो कितना हो गया, 300, अब देखो ध्यान से, principle कितना था भी अपना, 100, amount कितना है, 300, इसका क्या है, 3 गुना हुआ, 3 ताइम्स हुआ, 4 ताइम्स तो नहीं हुआ, तो यानिक, यह statement भी आपकी क्या है, false है, तो only second statement आपकी true होगी, तो यहाँ पर लिख सकते हो, only second statement is true, ठीक है, और यह true है, और यह option आपका check कर लेना, B है, या पता नहीं, B होगा मेरे खाल से, check कर लेना, ठीक है, next वाला question करते हैं, question number 10 और 11 करते भी, जो हमारा question number 10 है, उसके अंदर दिखो, आपको क्या दिया हो भी, यहाँ पर, invert time, will a sum of money double, आपको क्या बोला है, कि वो time निकालो, जिसमें जो sum है, वो double हो जाएगा, यानि कि हमारा जो principal हमें नहीं पता है, तो फ़र तो principal मान लेते हैं, इसमें हमारा 100 मान लेते हैं, क्य sum हमारा क्या होगा, money double हो जाएगी, यानि कि जो sum है, वो double हो जाएगा, amount में, 200 हो जाएगा, ठीक है, itself at rate दे रिख आपको भी rate complete कर लो, पहले तो यह, 6, 4, 24, 1, 25, by में 4 आजेगा, यह percentage होगी, अब आपको बताना है, कि time क्यों होगा, हमें time की यहाँ पर requirement है, वो निकाल ले लेकिन time से पहले यहाँ पर simple interest find out कर लेते हैं, पहले क्योंकि इसमें formula input करेंगे, तो जो हमारा simple interest होता formula क्या होता है, amount minus में principle, यानि कि amount 200 है, principles हो है, minus करेंगे, तो हमारा simple interest 100 हो आगया, अब formula लगाते हैं यहाँ पर, हमें time निकालना, time का formula क्या होता है, simple interest into में 100, divide में कितना तब ही principle into में rate यही आएगा, तो रखते हैं चलो value देखो simple interest आपको कितना दिया, 100 है, लिख लो यहाँ पर 100 है, multiply में 100, divide में, principle कितना भी आपका यहाँ पर, simple interest भी 100 था, और यह 100 पहले था, principle कितना आपका 100 है, और rate आपका कितना भी यहाँ पर, rate देख लो, divide में लगा दो, rate 25 by 4, यहाँ लिखोगे, 25 by 4, ठीक है भी, यह हमारे पास हो गया, अब soul कर लेते, इसको काट पीट के जो भी गट रहा है, अब देखो भी, इसको काटें के तो आप आएगा, 25, 25, 6, काट होगे, 4 आजेगा, 25, 6, काट होगे, 4 आएगा, 4, 4, 16, तो आपके पास जो time आया है, वो कितना है, 16 यह आए है, 16, 16 साल के बाद, 16 यह के बाद हमारा क्यों हो जाएगा, जो है, amount वो double, जो हमारा sum है, वो double हो जाएगा, तो आपका जो option आएगा, इसमें मेरे खाल से D है, चेक कर लेने, एक बार 16 अंसर आए अपना, 11 question देखो, इसमें भी यह करना है, sum of money became 8 by 5 of itself sum of money है, देखो यहाँ पर पहले, हमें नहीं पता sum of money है, नहीं कि principle है, हम 100 मान लेते हैं वापिस, और जो amount होगा, 8 by 5 होगा, of itself, itself यानि कि 100 का 8 by 5, निकालो भी काट के 20, इसको करोगे तो 160, तो जो आपका amount हो कितना भी, 160 है, तो simple interest भी निकालो जैसे पिछले में निकाला है, क्योंकि जूरत पड़ेगी, उसकी 160 में से 100 को माइनस कर दोगे, तो 60 आजेगा, तो आपका जो simple interest आया, वो 60 आया, अब देखो क्या बोला है, time दिया 5 years, कितना दिया भी time आपको यहाँ पर, 5 years time दिया है, at a certain rate of interest, the rate of interest पर है न, हमें निकालने यहाँ पर rate, यानि कि R की value न निकालनी है, कितनी percentage आएगी, ठीक है, तो देखो भई, formula भई लगाएंगे, simple interest का rate निकालने का formula जोता है, simple interest into में 100, divide में कितना आता भी time और principle, तो देखो, simple interest कितना निकाला है, 60 है, उपर multiply में 100 है, निचे divide में कितना आएगा, time कितना अपने पास, 5 years, तो 5 years रख दो, into में यहां पर आपका अंसर, यह होगा, आपका question complete, तो option check करने है, भी D है मेरिक हाल से, ठीक है, question number 11 हो गया, आपको समझ आयोगा, समझ आयोगा, तो भी video को like कर दो, चैनल को subscribe कर दो, जिन्होंने नहीं किया है, next question करते हैं, फिर 12, question number 12 और 13 करते हैं, question number 12 में देखा, आपको क्या अब यहां पर, invert time, will the simple interest on rupees 780 at 5% be equal to the simple interest on 600 at 6 and 1 by 2 percentage, ठीक है, तो आपको यहां पर time निकालना है, क्या time लें, कि जो इसके उपर और इसके उपर, दोनों conditions के अंदर निका simple interest is same रहे, तो सबसे पहले तो simple interest निकाल लेते हैं, time हमें नहीं पता, तो हम time को फिलाल x मान लेते हैं x year मान लेते हैं time को, दो case बनेंगे यहां पर, पहला case है यह वाला, यहां पर लिखो, कितना दी आपको principle दी है 780, ठीक है, और आपका rate है जो वो 5% है, इस एड़ दूसरा case कर लेते है, time यहां पर भी क्या रखेंगे, x year ही रखेंगे फिलाल, ठीक है, और साथ में जो principle है व दोनों में simple interest निकालना, आपने, पहले इसको निकाल लेते है, simple interest, formula के होता है, PRT by 100, दोनों को, तिनों को multiply कर दो भई, 780 multiply में, 5 multiply में, x by में कितना भी, 100, ठीक है, ऐसा ही same two, semicide solve कर लो, PRT by 100, यानि कितनों को multiply करो, x multiply में, 600, multiply में, कितना लग जाएगा भई, 13, by में 2 भी है इसके ठीक है, और साथ में निचे 100 भी लगता है, तो अब दोनों को solve करोवे देखो, यहाँ पर कर देता हो, मैं 1,0 से 1,0 कट गी, 5, 2,10, 2 से काट तो कितना आ जाएगा भई, 2,3,6, बच गया, 1, 2,9,18, तो कितना आभी अपना solve करके, 39X आया है, simple interest, ठीक है, अब है, अब पर भी 39X है, यहाँ पर भी 39X है, तो दोनों के अंदर, जो भी हमारा simple interest है, वो same है, अगर simple interest same है, तो आप time कुछ भी ले लो, यहाँ पर वो आपका equal ही रहेगा, तो always equal रहेगा, क्या रहेगा, always equal रहेगा, कोई भी time ले लो, आप any value of T, the simple interest always be equal, ठीक है, तो यहाँ पर हमार deposit करा गए भी पैसे, each at 15% per annum, दोनों का जो rate है, वो same है, क्या है rate है, यहाँ पर दोनों का क्या है, 15% rate है, दोनों का same rate है, और आपको यहाँ पर बोला क्या गया भी, कि दोनों में 3 and 1 by 2 years होजेगा, और 5 years होजेगा, अच्छा time अलग अलग है दोनों का, एक का time है 3 and half years, एक सबसे पहली क्या करते हैं, भी हम यहाँ पर sum मान लेते हैं, उपर, let, हमारा जो P होगा, वो कितना होजेगा, 100 है, दो case बनेंगे, इसके, एक तो 15% और यह वाला, एक 15% और यह वाला, ठीक है, तो यहाँ पर एक और बार मानना पड़ेगा, मुझे, let, P is equal to 100 है, दोनों केस क कितना भई, इसमें 3 and half, multiply कर लो 3 श्रेक साथ, 7 by 2 years हो गया है यहाँ पर, और इसमें कितना यह रहा भई, इसमें time अपने पास 5 year, कितना भई, अच्छा, दोनों का simple interest निकालना, दोनों का simple interest, देखो भई, ऐसा ही, PRT by 100 करते हैं, principle कितना 100 है, rate कितना 15 है, time कितना 7 and by 2, तो इ इसके निचे 2 लगा देता हो, में इचे 100 है, ठीक है, इसमें भी simple interest का फूमला लगा लो भई, PRT by 100, 100, multiply 15, multiply 5 by 100, ठीक है भई, अब देखो चोलो, solve कर लेते हैं, देखते हैं, हमारा क्या आएगा, यहाँ पर, सबसे पहले, 100 से 100 कर गया भई, 15 समझा कितना होता है, 105 by 2 आगय ठीक है, इसको भी solve कर लो, 100 से 100 कर लोगा भी, 15 समझा कितना होता है, 75, यह हमारा 75 आया है, तो यह हमारा simple interest आया जो, 75, दोनों के बीच में, difference निकालो, difference between, बोथ, simple interest, difference क्या रहेगा भी इन दोनों का, वो देखो, माइनस कर लो, किसे करेंगे, माइनस यहाँ पर, 75 से माइनस कर लेंगे भी, 75 माइनस में, 105 बाय में, 2, तो, LCM दोनों कितना आएगा भी, यहाँ पर, 2 ही रहेगा, LCM तो, 2 को मल्टीप्लाय करेंगे, तो, 150 आएगा, माइनस में, 105, LCM तो लेना आता है ना भी, 2 को मल्टीप्लाय कर लो, 75 से, तो, 150, 1 को करेंगे से, तो, same ही आएगा, दोनों को माइनस करेंगे, तो, 45 by 2 आया है, कितना आया भी, यहाँ पर, 45 by 2 है, difference, अच्छा, ध्यान से सुनो, difference कितना अपना 45 by 2 अगर हमारा difference 45 by 2 है तो हमारा sum कितना है भी sum है हमारा 100 तो same to same करना है अगर हमारा यहाँ पर difference 144 है तो अपना sum क्या होगा तो यहाँ पर लाइन यह लिख देंगे दो statement सी देखो कैसे लिखेंगे if the difference if the difference is कितना भी 45 by 2 है then sum is then sum is sum कितना भी अपने पास यहाँ पर हो जाएगा 100, कितना 100 ध्यान से सुन लो मैंने क्या लिखा है if the difference is 45 by 2, अगर difference 45 by 2 है दोनों का, तो sum अपना कितना 100 है ठीक है, तो अगर difference यहाँ पर same statement, if the difference is 1, अगर difference 1 है, then the sum is, sum कितना होगा भई, 100 100, इसे अड़ा के उल्ट हो जाएगा multiply कर देते हैं, reciprocal 2 by में 45, कितना हो जाएगा भई यहाँ पर 2 by में 45 हो जाएगा, ठीक है तो यहाँ पर कितना हो जाएगा है, 2 by में 45 अब देखो, if the difference is, कितना भई 144 होगा, क्या होगा 144, then the sum is, कितना हो जाएगा भई, तो 144 में क्या हो जाएगा, भई अपना 100 लेंगे, multiply में 2 by में 45, multiply में कितना जाएगा, 144 हो जाएगा, ठीक है अब इसको थोड़ा काट लेते हैं, यहाँ पर देखते हैं क्या क्या बचेगा, पहले 5 के टेबल पर काटेंगे, 5, 2, 16 को दो से करते हैं, अच्छा जो जो बचाई साइट लिख देता हो पहले में, 22 और 16 multiply कर लो भई, 22 जो 40 इंटु में 16, 64 तो आपका यहाँ यहाँ पर रूपी 640, अच्छा जो आपका sum होगा ना, वो कितना आया answer, 640 आया है, भी बहुत important question है, और last की जितनी भी आपने question बचेंगे, सारे के सारे important है, ठीक है, तो ध्यान से समझाना है, जो 14 अगर किसी को समझा आ जाता है, तो 15 अपने आप भी कर सकता है, बिल्कुली similar हैं दोनों, तो ध्यान से सुनो भी क्या बोला है, sum of money 2500, एक बंदे के पास 25 अरपे हैं, ठीक है, 2500 है, lent out into two parts, उसको दो बागों में बाट कर दे देता, हमें नहीं पता किसको कितने दे रहा हो, ठीक है, किसी को 500 दियों, किसी को 2000 दियों, हमें नहीं पता, ठीक है, तो बाट रहा हो दो पाट में, पहले वाले बंदे को देता है, वो 12% पे, और दूसरे वाले को देता है, 12.5% पे, तो the total annual income, दोनों से जो interest मिलेगा उसको, साल का, वो कितना मिलेगा वही, 306 मिलेगा, the money lent at 12% तो ये बताना है कि 12% पे कितने पैसे उसने lent दिये थे, यानि कि किसको एक बंदे को X, यानि कि X रुपीज दिये, फिर दूसरे क्यों सो देगा, principle जहां पर उसने, दूसरे बंदे को 25-X, यानि कि total में से minus कर देंगे, उतने गए उस पे, ठीक है न, देखो, एक बंदे को कुछ पैसे दिये, उसने मान लियो, X दिये, तो दूसरे कितने देंगा, जुतने बचे हुए न, 25 हो में सुतने तो देगा वो, तो दूसरे के लिए हो गया, ये 12 परसेंट वाला, तो यहां पर हमारे पास rate है, वो 12 परसेंट ले लेंगे, यहां पर जो rate होगा, वो कितना हो जएगा भई, 12 and half परसेंट, इसमें टाइम आपका कितना रहेगा भई, वन यहरी रहेगा, क्योंकि एक ही साल है टाइम तो, वैनुवल दे रहा है न, वो, एक साल के लिए दे रहा है, तो यह दुनों केसों में हमें सिंपल इंटरस्ट निकाला, तो निकाल लो फटाफट, इसका सिंपल इंटरस्ट का फोर्मला क्या रहेगा, PRT by 100 तिनों को मल्टिप्लाइ करो, X गुना में, 12 गुना में, 1 बटा में, So आजएगा, यहाँ पर भी सिंपल इंटरस्ट निकाल लो भई, क्या रहेगा, 2500 माइनस में X, इंटू में, कम्पलीट करो भी स्को, 12 गुना, 24 गुना रहेगा, कितना रहेगा, 25 गुना में, 2 और इंटू में उपर कितना रहेगा, टाइम कितना बन है, तो दुनों को सोल कर लो, जो जो आ रहा हो, पॉइंटो का चक्कर पड़ेगा, तो ऐसे रख लेते हैं, इसको काटेंगे नहीं, इसको ऐसे 12 ही रख लेते हो, तो सोल करके कितना बहेगा है, 12 X by 100 आये, कितना है, 12 X by 100 इसको काट लेते हैं, अगर कट रहे यह भी नहीं, छोड़ो इसको भी ऐसे रख लेते हैं, तो अपने पास यह सिंपल इंट्रस्ट कितना है भई, यह भी ऐसे आजएगा, इसको लिखेंगे में यहाँ पर, 2500 माइनस में X, इंटो में 25 है यहाँ पर, डिवाइड में कितना 100 इंटो 2, 200 अभी कितना है 200, ठीक है, यह आगया, अच्छा दोनों सिंपल इंट्रस्ट मिला कर, हमें कितने पैसे मिल रहे हैं, आपर देखो लिख देता हूँ, दोनों सिंपल इंट्रस्ट, यानि कि 12X बाइड में 100, प्लस में 25 इंटो में 2500 माइनस में X, इस बाइड में 200, दोनों सिंपल इंट्रस्ट मिला के, टोटल पैसे बन रहे हैं, 36, कितना था वही, कहा गया, 306 था, 306 रुपीज उसको मिल रहे हैं, कितने मिल रहे हैं भी 306, तो इन दोनों को सोल करना, आपने और X की वेल्यू निकालने हैं, अगरना, सोल करके X की वेल्यू, पहले निचे लसियम देख लेते, कितना आएगा, लसियम आजएगा वही निचे 200, कितना आजएगा निचे लसियम, 200 लसियम आगा वही निचे, अब ध्यान से समझना है, यह वाला स्टाप्षब हाड होता है, अब देखो, 200 हा, अब यहाँ पर मैं इस से मल्टिप्लाइ करूँगा, इसको 2 से, किस से करूँगा अब लगी 2 से, देखो, जो भी रफली मल्टिप्लाइ होता है, उसको पर 200 लसियम आए, इसको भी 200 से मल्टिप्लाइ है, रफली उपर 200 से, देखो, 100 से, 200 कट की तो 2 बचा, 2 से इसको करूँगा तो 12, 2 से 24, कितना आए भई? 24x, प्लस में, अब देखो, 200 है निचे भी उट, पर भी कटिगा पूरा, तो इसको 1 से करेंगे, तो सेम ही आए गए, तो क्या आएगा? सेम ही आएगा, 25 को पूरे से अंदर मल्टिप्लाइ कर दो, तो 25 मल्टिप्लाइ में, मल्टिप्लाइ चोड़ो, ब्रैकेट में ले लगते हैं, कितना आवई 25, 100 है? माइनस में X है, इस गुल्डो कितना आवई 306, अच्छा, अगर किसी बच्चे को फिर भी नहीं समझाया ना, मैंने कैसे किया है, तो एक और तरीका वो देख लो कैसे है, इसको भी 2 से मल्टिप्लाइ, निच्छे भी 2 से मल्टिप्लाइ, 12 to the 24, और निच्छे कितना होजएगा? 200, ये भी denometer 200 है, तो that's why denometer 200, और उपर कितना अब ही है, 24 प्लस में ये पूरा से, ऐसे भी कर सकते हो, अगर आपको ऐसे करना, तो अगर वो वाला मैथर नहीं समझाया, देखो भी solve कर लो इसको, 24x प्लस में, 25, 25 कितना होजएगा? 625, पिछे कितनी जिरो होजएगा? 20, माइनस में 25x, और निच्चे का 200, डिवाइट सेट जाके, मल्टिप्लाइ, 306 को मल्टिप्लाइ करना, आपने 200 से, ठीक है? अब 24x में से 25x माइनस करेंगे, तो माइनस का x बचेगा, क्योंकि माइनस x बढ़ा होजएगा, 625006 जाके माइनस हो जाएगा बई, तो 306 को पहले मल्टिप्लाइ कर लेते हैं, यहाँ पर, क्योंकि फिर माइनस करना पड़ेगा, माइनस कर लो बई, 2612, 236, और यहाँ पर कितना बई, 200 है, माइनस में कितना बई, यहाँ पर 625, 625, 100, अब क्या करेंगे, माइनस एक बचेगा, और पिछे कितना बई, डबल जीरो, 1300 है, देखो, यह भी माइनस कर दो, तो X के वल्यू कितना आगी, 1300 है, कितना आगी X के वल्यू, 1300 आजाएगी, और अपना यह question complete हो चुका है, देख लो, बिल्कुल सिंपल है, वैसे थो, बस थोड़ा सा लेंथ ही है, वो आपने calculation ध्यान में रखके करना है, इसका अंसर्ट, 1300 आएगा, X के माना था, X माना था, 12% वाले में, और इनने पुछा कहा था, 12% वाले का बताओ क्या आएगा, तो 12% में आएगी वैल्यो वाई, 1300 की बंदे को हम, 1300 रुपीज देंगे 12% पे, ठीक है, बाकी दूसरे को देंगे, 12.5% पे, ठीक है, तो हमारा question complete हो चुका है, option check कर लेना, 1300 कौन सा C होगा मेरे खाल से, next करते हैं, question number 15 करते हैं भी हमारा, जो question number 15 है, वो 14 के जैसे यह मैंने आपको starting में बता दिया था, तो 14 आपको ध्यान से आया होगा समझ में, तो अभी ये भी आ जाएगा, ध्यान से सुनो, out of a sum of 625, जैसे पहले में हमने 2 पार्ट में बाटना था, वैसे अब की बार भी 625 रुपीज को 2 पार्ट में बाटना है, पहले पार्ट को 5 परसेंट पे देना है, दुसरे वाले को 10 परसेंट पे देना है, ठीक है, उसके बाद, interest होगा जो पहले पार्ट पर, वो 2 साल के अंदर, equal हो जाएगा, interest on the second part after 4 year, पहले वाले पार्ट में 2 सालों के लिए लगाना है, और second वाला पार्ट है जो उस पे 4 years के लगाना है, तो दोनों equal हो जाएगे, एक दुसरे के, तो आपने करना क्या है, दो case बनाने है, और second part का sum निकालना हमने ठीक है, तो let कर लेतने हैं पहले, second part sum, इस ही को माल लेतने हैं पहले, x माल ले, क्या माल लिया, x यानि कि जो हमारा principle है, वो x हो गया, अब second part के लिए तो यह होगा, first part में क्या होगा भई, first part का principle हमारा क्यों हो जाएगा यहाँ पे, अगर यह x है तो दुसरे वाला क्या होगा, minus करते हैं पते हैं आपको, कितने में से करना भई, 625 में से, 625 में से, minus कर देंगे x को, ठीक है न, अगर वो x दे रहा है, तो बचाओ पार्ट फिर दुसरे का देगा, वो यह होता है न, तो second part में x है, अब second part में होगा, अब principle के बाद rate लिखेंगे, और time लिखेंगे, अच्छा, rate और time देख लो क्या भई, यहाँ पर rate आपके पास 5%, first part के लिए, ठीक है, rate लिखो है पर 5%, time उस पर 2 साल है पहले के लिए, ठीक है, अगले पर देखो भई, प्रिंसिपल दो गया, rate और time इसका भी लिखो, rate कितना वाइस के लिए, 10% है, time कितना वही 4 है, ठीक है, 4 एर है इसके लिए ठीक है, अब दोनों का simple interest निकालते है, भी निकाल लो फटा-फट, simple interest का फोम लग जाता है, PRT by 100 तीनों को multiply करो, X into में 10 into में 4 by 100 लगा दो, इसको भी solve करो वैसे करना है, simple interest, क्या बनेगा अब यह अपने पास यहाँ पर, 625 minus X into में 5 into में 2, by में कितना वही 100 ठीक है, तो हमारे पास यहाँ पर क्या जाएगा यह, यह बन गया ठीक है, अब इसको solve करते हैं, देखो, 10 ठीक है, और इसको solve करेंगे तो, इसको तो, 5 to the 10 हो गया, 10 से 1 0 कटगी, देखो, 5 to the 10 होता है, 10 से 1 0 कटगी, तो मैंने direct in को solve करके, यहाँ पर काट दिया, तो कितना बचा वही अपने पास, 625 minus X by में 10, अच्छा, अब condition सुनो, question में क्या थी, यह 4 साल वाला, और यह 2 साल वाला, 4 year और 2 year, दोनों के दोनों एक दूसरे के equal होंगे, क्या होंगे देखो, लिखा न, is equal to, ठीक है, तो दोनों एक दूसरे के equal होंगे, तो 4X by 10 को, मैं यहाँ कर रहा हूँ इससाइड, तो 4X by में 10, multiply में 10, is equal to 625 minus X, 10 से 10 कट गया भई, तो क्या बचा, 4X, और यह minus इससाइड आगे, प्लस हो गया, 4 और 1 कितना हो गया भई, 5X होगे न, total 4X और 1X, तो 25 उससाइड है, 5 divided में भेज़ दो भई, तो X की वेल्यू कितने आजएगे आपकी, 625 आए में 5, काट दो भई इसको, काट के कितना बचेगा, यहाजएगा 125, कितना आजएगा, 125 आजएगा, तो X की वेल्यू होगी, जो 125 हो जाएगे भी, आपके और यह आपका हो जाएगा, यहाँ पर फाइनल अंसर, ठीक है, तो यह हमने X निकाल, X क्या था अपना यह रहा भई, 2nd part का सम था, 125 ठीक है, तो हमने निकालना किस का था, 2nd part सम यह रहा भई, 2nd सम निकालना था, तो 125 आपका फाइनल अंसर है, MCQ में मैच कर लेना, कौन सा पार्ट है उप्षिन है, उसका A, B, C, D में से, C, I think मैंने दिखाने, ठीक है भई, next वाला कॉश्चिन करते है, कॉश्चिन नमबर 16 और 17 करते हैं, हमारे इसके बाद एक क्वेश्चिन बच जएगा, फिर हमारी जो एक्सरसाइज है, 8E, कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है, देखो हमारे सक्षिन क्वेश्चिन क्या बोले, compound interest निकालना भई, compound interest निकालने के लिए पहले आपको amount निकालना पड़ता है, और amount का formula होता है, principle इंटू में 1 प्लस में, rate बाई में 100 की पावर, time, ठीक है भई, यह सारी की सारी value आपको put करने है भई, यहाँ पर, ठीक है, तो देखो कैसे करेंगे, amount आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा भई, principle value put करो, 540, यहाँ पर रखो 540, 1 प्लस में, rate कितना भई, यहाँ पर लिखो, 50 by 3, 50 by में 3, और निच्चे कितना भई, 1 by 6 की power 2, अब देखो क्या करेंगे, 540 है जटीज, L sim ले लो भई, L sim दो लो कितना आएगा निच्चे 6 आएगा, 6 को 1 से करेंगे 6, 1 को 1 से करेंगे 1, उपर power 2 है, तो 540 multiply में, यहोगा कितना भई, 7 by 6 की power 2, तो इसको दो बार लिखेंगे, की power 2 है, तो क्या हो जाएगा भई, 540 multiply में 7 by 6, multiply में 7 by 6, तो आपका amount आया भई, वो कितना आया यहां पर अपने पास, amount आया यहां पर हमारा 105, sorry 105 बोल रहा हूँ, यहां पर साथ में कितना भई, 105 इंटू में 7 भी बचा, कितना भचा है, 7 भी तो बचा है ना, हमने 15 को 7 से किया, 105 और एक 7 और बचा, इसको multiply कर लो, 735 आया, कितना आगया, 735, अच्छा, 735 है और यहां पर कितना भी 540 है, यह हमारा क्या है, amount आया है, क्या है यह amount आया है, तो हमें निकालना क्या है, compound interest, compound interest का formula क्या होता है, compound interest का formula होता है, amount minus में principle, यानि कि 735 में से minus करना, आपने 540, minus कर लो, कितना आएगा देखो, 5 का 5, और 13 में से 9 कितना हो जाएगा, यहां पर 9, 6 में से 5 गया 1, तो 195 रूपीज होगे आपका, अब देखते हैं भी next, 17th question में क्या बोला है, the difference between simple interest, compound interest, दोनों के बीच में difference निकालना है, simple interest के बीच में भी, simple interest और compound interest, दोनों निकालना है, दोनों के बीच में difference निकालना है, अगर आपको principle दे रिखा, दिखे लो यहां पर, principle आपका अगर क्या, 600, इसमें भी principle क्या भी आपका, 600, ठीक है, और क्या दिया भी आपको, चाहँ टाइम दे रिखा, 1 year और percentage दे रिखिये rate की 10%, रेकन हाफ yearly, अच्छा इसको हाफ yearly की case में करना भी, हमने जब 8, A, B, C, D की थी, इसमें हाफ yearly का case पढ़ा था भी, quarterly का, half yearly का, तो उस case में क्या होता है, अगर आपको half yearly रिखो, in case of half yearly, इसमें क्या करते हैं भी, हम जो time होता हुआ उसको double करते हैं, time अपना क्या हो जाएगा, 1 into 2, double हो गया भी, 2 year हो गया, और rate उसको करते हैं half, यानि की 10 का half कर दो भी, 5%, तो आपको बाता चलिए न, time क्या रहेगा अपना, 2 साल रहेगा, rate आपका 5% रहेगा, चलो बहुँ, simple interest का formula लगा हो भी, simple interest का formula क्यों लगा होता है, PRT by 100, principle यानि की 600, into में rate कितना भी, 5 into में time कितना, 2 बटा में 100, ऐसी side कर लो भी, compound interest निकालने के लिए, परले amount निकालना वड़ता है, principle कितना, 600, 1 प्लस में rate कितना भी, यान पर, 5 by 100, time कितना भी, 2, चिक्छिए, अब काट लो, ये कट गया, 5 to the 10, 10 को 6 से करते हैं, अब कितना हो जेगा, 60, तो simple interest कितना भी, 60 आया, अच्छा, amount निकालके, फिर वो solve कर लेते हैं, देखो, जो जेगा, आपका, 5 to the 10, 20 बचा निचे, तो amount कितना हो जेगा, भई, amount निकालना आपने, 600, 1 प्लस में, 1 by 20, उपर पावर 2 है, lc में ले लो, इसको lc में लेना पड़ेगा, आपको पहले, lc में लोगे, तो निचे आजएगा, 20, 20 को 1 से करेंगे, 20, प्लस में, 1 को 1 से करेंगे, 1, तो जेगा, आपका, 600, इंटू में, 21 by 20 की पावर, 2, अच्छा, इसको 600, मल्टिप्लाय में, 21, मल्टिप्लाय में, 21, by में कितना वही, 2 बार 20, क्योंकि 2 बार थी न, पावर उपर, तो 2-2 बार लिखते हैं, इसको पता ही, आपको, काट लो भी, 2-0 से, 2-0 कट लिए, 2 से काटो, 1 मल्टिप्लाय में, 3 बार में, 2 बचा अपने पास, ठीक है, अच्छा, इसको सोल करके, मल्टिप्लाय करें, कितना आज़ेगा, 3 बन जा 3, 3 फो जा 12, 3 फो जा 12, और 1 13, बार में 2, अच्छा, यह आगया बई, देख लो, हमने निकालना, कंपाउंड इंटर्स्ट में से, क्यों vocal है, अपने पास यहां पर, कंपाउंड, इंटरस्ट माइनस में, शिम्पल इंटर्स्ट, ठीक हा बई, तो हमारा, कंपाउंड देक्ष्ट्ट क्या रहेगा, यहां पर, अच्छा, अपना 600 था ना यह आपका आया इंटरस्ट कितना यह आपका इंटरस्ट 123 बाइट अब इस 123 बाइट करेंगे यहां पे वैल्यू पुट करेंगे कितना यह आपका 123 बाइट में टू माइनस में सिंपल इंटरस्ट कितना 60 तो लस्म कितना यह दोनों का बई निच्चे आएगा टू और मल्टिप्लाइ करोगे तो कितना बचेगा थी बाइट तो और त्री बाइट को जब आप डिवाइड करते हो तो कितना बचता बचता लगा सकते हो लगानी है तो तो आपका जो फाइनल अंसर होगा वह कितना होगा बई 1.50 होगा ओप्शन चेक कर लेना यहां पर 17 कंप्लीट आई होप आपको समझ आयोगा बई फिर भी कोई डाउट आर तो कमेंट करके पूछ लेना और वीडियो को लाइक कर देना चैनल को कर लो जिन्हों नहीं किया एक टिक अपने फ्रेंड्स और क्लास्मेट को भी शेर कर दिया कर हो चैनल ताकि टाकि ग्रो कर सके चलो नेक्स queen करता है वी 18 लास्ट question बचा अपना कुश्यन नंबर 18 करते हैं भी लास्ट कुश्यन हा हमारा और हमारी एक्सरसाइस कंप्लीट हो जाएगी ठीक है तो ध्यान से सुनों इसमें क्या आप बोला आपको सम हमें नहीं पता है यहां पर प्रिंसिपल हमें नहीं पता निकालना पड़ेगा आपको रेट दिया हो है यह टाइम का फोमला क्या हो जाएगा अब अपना सिंपल इंटरस्ट इंटु में 100 बैए में कितना लगाते हैं निच रेट इंटू में अप्रिंसिपल तो देखो भी अच्छा हम क्या निकाला थे प्रिंसिपल निकालना यह था तो हमें गीवन है तो आपे टाइम लेंगे नि टाइम कितना भी अपना टाइम अपने पास टू तो इस दो से दो काट दो ठीक है बई और 254 जा 100 फोर से मल्टिप्लाइ कर लो भी 256 को तो करोगा आप का जेगा 1024 ठीक है अच्छा 1024 क्या आपका प्रिंसिपल आगा अब हमें निकालना निकालना भी प्रिंसिपल प्रिंसिपल कितना भी अपने पास यहां पे 1 प्लस में आर बाई 100 रेट इतना अपना 25 बाई में 2 इंटू में 100 और टाइम उपर दो साल ठीक है बई तो 1024 अब अंदर देख लो 25 जा 100 निचे 8 हो जेगा 1 प्लस में 1 बाई 8 की पावर 2 सोल करोगे तो कितना हो जाएगा भई 1024 मुल्टिप्लाइ में यहां पे इस काल्सिम ले लेना भई 8 बंजा 8 निचे रहेगा 8 और उपर कितना आ जाएगा अपने पास यहां पर 8 और 1 9 ठीक है अब आपको लेना कितने कर लिए हमने ठीक है तो देखो भई 1024 यहां पे 8 और मुल्टिप्लाइ में कितने हो जाएगा वी 9 बाई 8 अच्छा यह से काट दो ऑई 8 बजेगे 2 8 बजो कितने कितने हैं भई 6 8 ठीक है और ऊपर जाएगा वन को उसके बाद 16 अच्छा वो तो हो गया अपना अब 168 जा कितना हो जागा अपना 128 और 1 कितना हो जाएगा अपने पास यहां पर 129 तो कितना है अपने पास 1296 आचुका आपका क्या आया यह अमाउंट आया है तो मैं तो पाउंड निकालना कंपाउंड इंट्रेस्ट का फोण यह रहा माउंट माउंट कितना है 1296 प्रिंसेपल कितना था 1024 माइनस करोगा तो कितना जैगा अपने पास यहां पर हो जाएगा यह 6 में से 4 गया 2 9 में से 2 गया 7 12 में से 10 गया 2 तो 272 आया वही कितना आया है रुपीज 272 आपका final answer आ गया है चेक कर लेना एक बार आपने बुक के अंदर कौन सो option है I think D option होगा यह और यहाँ पर अपना exercise है जो complete हो चुके भई आज हम यहाँ पर complete करते हैं one short video हमारी है ठीक है तो यहाँ तक आपने question करके देख लेने हैं भई जो जो question हो में आपके doubt आते हैं या उच problem आते हैं तो आप मुझे comment करके पूछ सकते हो बाकिया अपनी वीडियो जो हमने बनाई है अभी इसको अपने friends और classmates को भी share कर दो ता कि उनकी भी help उसके भई और channel को subscribe जरूर कर लेना ठीक है thank you